उम्मीद है आप सब ने अभी तक Ant-Manal The Wasp Quantum Media Movie देखी ली होगी, थेट्रस में ना साही, टेलिग्राम से तो जरूर देख ली होगी Anyways, Ant-Manal The Wasp Quantum Media की कुछ major key moments में से एक moment वो था जब Janet Kang के mind के दर जागती है और 15 सेकेंड के लिए हमें एक पूरा massacre scene दिखा जाता है, यानि Kang ने अपने past में क्या क्या कांट की है अब देखने में तो यह scene स्रिफ 15 सेकेंड का है, तो उसली तुम लोग यहाँ पे बहुत सारी details मिस कर सकते हो तो आज अपन इसी scene को frame by frame breakdown करेंगे और ही जानेंगे कि actually Kang ने past में कितनी सारी बुक्चियो दिया की थी लेकिन उससे पहले मेरा नाम है अविनाश और अगर तुम ऐसे ही movies और superhero related stuff में इंटरेश्य हो तो तुम चलोगो subscribe कर सकते हो तो जब movie के अंदर Janet जो है Kang के mind के जागती है तो यह 15 second का scene deck place करता है अब starting ही होती है Kang के face के साथ अब यह Kang के face वाला scene 10 या 15 frame के लिए रहता है मतलब एक second से भी कम में उसके आधे में अगर आप इसो slow down करोगे और frame by frame देखोगे तो पता चलेगा यहाँ पर Kang के दो variants है starting में हमें Kang का एक variant दिखा जाता है और इस shot के end होते होते एक दूसरा variant भी दिखा जाता है और इसको तुम अगर frame by frame देखोगे तब ही notice करोगे इसके बाद हमें interstellar space का एक shot दिखा जाता है जिसके अंदर बहुत सारे plants destroy हो रहे हैं अब इस scene को तो देख के यही लगता है कि भाई यह scene किसी भी तरह से physics को follow नहीं कर रहा है क्योंकि actually में plants जो होते हैं वो sun को या फिर किसी star को revolve कर रहे होते हैं और ऐसे किसी बितरह से unorganized नहीं रहते कि भाई एक के बगल में एक रत दो लेकिन तुम इस shot में देख सकते हैं कि भाई physics का कोई भी rule followed नहीं हो रहा है यह plant एक दूसरी के अड़ो स्पोडों से बसे हुए जैसे अपने इंडिया के अंदर लोग कहीं भी गहर बना लेते हैं वैसा टाइप में लोग हो रहा है जो कि मुझे बहुत जादा confuse कर देता है तो एक्चुली कॉमेक्स में इंकरजन को कुछ ऐसे वताया गया है कि जब आप टाइम ट्राइवल करते हो या फिर टाइम ट्राइवल की तुर्ण को छेड़ चाड़ कर देते हो तब दो अल्टरनेट अर्थ या दो अल्टरनेट टाइम लाइन आपस में कॉलाइड कर जाती है और दोनों में से कोई एक बचती है और उसी इवेंट को इनकरजन कहते है अब बात यहां पर सेरियस होती है जब लोग को पता चलता है कि उनकी अर्थ और एक अल्टरनेट अर्थ का इनकरजन होने वाला है तब इवेंचुली जो जीतेगा उसी का प्लैनेट सर्वाइव करेगा तो पूरा इवेंट हो रहा है जहांपे प्लैनेट डिस्ट्राइड हो रहे है यह इनकरजन का ही इवेंट हो रहा है और जो सुपरहेरो टीम जीत रही है यानि कि दूसरे सुपरहेरो टीम को जो उसके साथ होगा एंड इवेंचुली मुवी के क्लाइमिक्स आते आते अर्थ 616 के साथ उसी डॉमिनेटिंग टीम का कॉलेजन हो एंड जिसके बाल अपने अर्थ 616 के जितनी वी सुपर वोज है वो टीम अप करे और उस डॉमिनेटिंग वाले टीम को हरा कर ये पूरा इंड पर अकिले ही अटेक कर रहा है अभी सॉट पर तुम देख सकते हो कि भाई क्यांग फुल रीज मोड में अपने आर्मर पहने हुए भेंकर तरीके से अपनी पावर्स यूज कर रहा है और पूरी सिवलाजिशन को डिस्ट्रॉइ कर रहा है और इसके नेक्स शॉट में क्यां कैंग जैसे ही दिखेंगे जैसे तुम इस फ्रेम में देख सकते हो कि ये बंदा इस अटाक से दोड़ने के कोशिश कर रहा है यानि कि दूर जाने के कोशिश कर रहा है अब इसकी जरिफ हमें शैडो दिख रही क्योंकि लाइट बहुत ज्यादा है तो तुम अगर इसके फ इसके बाद हमें वापे से स्पेस का शॉट दिखा जाता है जहां पर बहुत से प्लाइट्स पर एक बीम से अटाक किया जा रहा है जिससे मेरी त्योरी और ब्यादा स्ट्रॉंग हो जाती है कि भाई ये चीज़ कोई ना कोई तो कर रहा है मतलब इंकरजन को रोकने के और अगर वो अल्टरेट टाइम लाइन्स को ही मिटा देगा तो उसके अल्टरेट बेइजन्स भी एक्जिस्ट नहीं करेंगे तो वो मैल्टी वर्स को अक्यले ही रूल करेंगा जिसके बाद हमें सैक्रेट टाइम लाइन दिखा जाते हैं टूटते हुए जो की बहुत सार ब्रांजेस में डिवाइड हो रही है अब सेक्रेट टाइमेंड का इस तरह से टूटना शायद बैटल वर्ल्ड के बनने को दरसाता है इसी पॉइंट की बाद शायद बैटल वर्ल्ड बनेगा जहां पर सीक्रेट वर्स के सारे इवेंट मेचौरिटी के टिक प्रेस करेंगे अब देखो इस वीडियो में जितने भी बात सित करी वह तो देखो पूरी तरह से थियोरी है और मेरे दिमाग में जो जो आया मैंने वह सब्सक्राइब करके बला इकन दबा सकते हो आकि मेरा नाम है विनाश और मैं मिलूँग आपसे किसी और दिना से यह अमेजिंग वीड बाइ